स्वागत है सभी का फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल पर anexpertofgsallguru। और आज का जो दिन है वो काफ़ी कह सकते हैं एक ख़राब दिन के रूप में इसे गिना जाएगा, इसलिए कि कहीं ना कहीं सारी मेहनत को एक झटके में बर्बाद कर दिया गया। वैसे बच्चे जिनका पीटी निकला यानी प्री निकला, फिजिकल निकला और फिर लास्ट में जा कर के biharvidhansabha के सिक्योरिटी गार्ड का जो फिजिकल का जो फाइनल रिजल्ट आने वाला था उसका ऑफिशियल नोटिस दिया गया, जिसमें परीक्षा रद्द करने की बात कही गई। अब जाहिर सी बात है कि कुछ बच्चे मुझे कह रहे थे कि सर आपने बताया था कि रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आएगा और साइन करने के लिए चीज़ें गई थी। देखिए, साइन करने के लिए तो चीज़ें गई थी, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन एक पॉलिटिक्स भी एक बहुत बड़ा चीज़ होता है जो कि कहीं ना कहीं पूरे सिस्टम को फिर से रिक्रिएट करने की कोशिश करता है। और हर सरकारें चाहती हैं कि जो नौकरी होती है उसका क्रेडिट वो ले। जैसे कि टीचर में भी देखा गया, आप लोगों ने देखा ही होगा कि किस तरह से टीचर की नौकरी को आरजेडी अपना क्रेडिट ले रही थी, फिर तरी उसको बीजेपी ने अपना क्रेडिट लिया, फिर जदयू ले रही है। तो इसके बीच में कहीं ना कहीं बच्चे जो हो रहे हैं वो प्रभावित हो रहे हैं लगातार। कहीं ना कहीं एक वर्ष का ये मेहनत थी आप लोग का, प्री निकला और उसके बाद आपने वो फिजिकल निकाला और डेट का इंतज़ार कर रहे थे। आपको अगर बिलीव नहीं होगा तो मैं बता रहा हूँ, इसके रिगार्डिंग मैंने मॉर्निंग में रिजल्ट तो रा, मतलब रात में आया आप लोग का रिजल्ट तो आप लोग का शाम में आया, पर आपके रिजल्ट के लिए मैं बहुत दिन से लगा हुआ था, लगातार मैं फॉलोअप ले रहा था ऑफिस का भी। मैं आपको एक प्रत्यक्ष भी लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि किस तरह से मैंने मॉर्निंग भी, मॉर्निंग में भी आपके लिए सीधे सेक्रेटरी जो कि सबसे बड़े जहाँ जिनके पास फाइल गई थी उनके पास मैंने पर्सनली मेल किया था। क्योंकि इस चैनल पर आपको हवा में बात नहीं की जाती है, जो भी चीज़ें होती है बिल्कुल परफेक्ट दी जाती हैं। और बहुत लोग को मैंने एज ए लीड किया है और उनको आगे बढ़ाया है, तो मैंने आपके लिए आवाज़ भी उठाई थी। सबसे पहले मेरे चीज़ों को देखिएगा जो मैंने वहाँ पर रखी थी, क्या रखा था। ये तो biharvidhansabha का सिक्योरिटी गार्ड का फिजिकल का ऑफिशियल नोटिस रद्द हो गया है। नई परीक्षा का डेट के बारे में बात करेंगे, उससे पहले देखिए ये तो आज का biharvidhansabha सचिवालय का अवर सचिव का पाँच तारीख का नोटिस है शाम में, ठीक है, जो आप लोग बोल रहे थे मुझे शाम में, लेकिन देखिए उससे पहले मैंने सुबह में ही ये मैंने अपने मेल आईडी से anexpertofgsallguru से किया है, एस अभिषेक के नाम से। क्या लिखा है सब्जेक्ट में, for the result of security guard physical. किसको भेजा है जरा देखिएगा, तो लिखा हुआ है सेक्रेटरी बीवीएस। सेक्रेटरी बीवीएस का मतलब होता है जो सचिव होते हैं आईएएस, जिनको साइन करना था, biharvidhansabha, बीवीएस शॉर्ट फॉर्म होता है। कब किया है टाइमिंग देख लीजिए, दिन में दस बजकर छप्पन। रिजल्ट कब आया आपका पाँच बजे, यानी आपका शाम में पाँच बजे रिजल्ट आया और मैंने ग्यारह बजे सीधे सेक्रेटरी को मेल किया था। फाइल तो छोड़ दीजिए, फाइल तो एक ऐसी चीज़ होती है और सेक्रेटरी जो होते हैं वो पढ़े लिखे आईएएस बंदे होते हैं, वो अपना मेल चेक करते हैं। जब मैं उनको मेल किया पाँच बज करके यानी दस ग्यारह बजे तो उनको मैसेज किया मैंने, और आज का डेट देख लीजिए पाँच मार्च दो हज़ार चौबीस, दस बज के छप्पन मिनट मेल गया है। मेल में क्या लिखा हुआ है, अगर आपको इंग्लिश आता होगा तो बता देते हैं, जिनको नहीं आता होगा और जिनको आता होगा देखे होंगे। जो भी मेल का जो फॉर्मेट तरीका होता है ऑफिशियल मेल का, वो मैंने लिखा है कि sir most humbly and respectfully I beg to state that I am waiting for the physical result of biharvidhansabha security guard. Its physical was held in December 2023, ठीक है, and now physical, uh, December, now it is March 2024 and still there is not any information regarding its. So sir kindly give your attention in this subject so that we can have a better future with the Bihar government. ये मैंने मैसेज किया था, ठीक है। तो अब इस मैसेज का रिप्लाई रात में, मतलब शाम में मिला क्या कि उन्होंने उस फाइल को जब देखा और देखा तो समझ में आया कि भाई ये तो गवर्नमेंट, दूसरी गवर्नमेंट की तरफ से तेईस में चूंकि सरकार जो थी वो आरजेडी और जदयू की सरकार थी, और जदयू और आरजेडी में ऐसे भी थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, इसलिए उस वैकेंसी को कैंसिल किया गया। अब देखिए मेरा मैसेज गया ग्यारह बजे और आप लोग बोले सर कैंसिल हो गया, आप, आप बोले थे रिजल्ट आएगा। तो देखिए सचिव का ये रिप्लाई आया कि भैया कैंसिल करना। अब सचिव का क्या वहाँ से मैसेज आया, देखिए अवर सचिव को जिसको मैंने मेल किया था, उन्होंने क्या एक नोटिस जारी किया, विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस के अंतर्गत जो सुरक्षा गार्ड के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हुई थी, जिसका पीटी हुआ था दस नौ, दस नौ का बात करते हैं तो दस सितंबर को, ठीक है, आयोजित प्रारंभिक परीक्षा और इसका फिजिकल हुआ था उन्नीस जनवरी को से बाईस तक, जो आप लोगों को मैंने बताया भी था। और इसकी फाइनली जो है वो प्रतिवेदन के आधार पर सम्यक विवेचनात्मक उपयुक्त परीक्षा को रद्द करने का निर्णय किया गया, यानी सोच विचार करके सरकार से पूछी गई होगी, अवर सचिव ने पूछा होगा कि सर क्या इसको मैं पब्लिश करूँ कि नहीं करूँ, क्योंकि जाहिर सी बात है अभी जदयू और आरजेडी में नौकरियों को क्रेडिट लेने की बात चल रही थी। उक्त परीक्षा की पुनः आयोजन के संबंध में विस्तृत सूचना biharvidhansabha के वेबसाइट biharvidhansabha N I C dot प्रकाशित किया जाएगा। अब मेरी बातों समझिएगा, यहाँ से दो बातें हो रही हैं। एक तो ये जो रिजल्ट कैंसिल किया गया इसमें सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल प्रेशर था, जिस कारण से रिजल्ट कैंसिल हुआ है। क्योंकि आरजेडी के दौर में ये वैकेंसी आई थी और जदयू का कार्यकाल बीजेपी के साथ टाई अप हो गया है, तो इस कार्य में जो है वो बीजेपी और जदयू मिलकर के उन तमाम वैकेंसियों को फिर से रिक्रिएट करना चाहते हैं जिसमें क्रेडिट उनका बने और आने वाले दो हज़ार पच्चीस में जो है वो बिहार विधानसभा सभा चुनाव में इनका एक अच्छा प्रभाव पड़े युवाओं के बीच में, ठीक है। अब इसको लेकर के आपका रिजल्ट कैंसिल किया गया। दूसरी चीज़, रिजल्ट तो कैंसिल कर दिया गया, लेकिन अब एग्ज़ाम डेट के बारे में ये बोल रहे हैं, तो एग्ज़ाम डेट के बारे में याद रखिएगा, अब ये एग्ज़ाम डेट नहीं आने वाला है। इन the sense कैसे, क्योंकि आपने biharvidhansabha की जो नई वैकेंसी आई है पहले उसका एडमिट कार्ड जारी होगा, जो कि आपकी इसके बाद ऑफिस अटेंडेंट आया था, कार्यालय प्रचारी का जो आया था, उसके बाद फिर एएसओ का आया था, अब उसकी प्रक्रिया शुरू होगी, ठीक है। तो इसमें आपका जो सिक्योरिटी गार्ड का जो है ये आपका मुख्य रूप से अब एग्जाम डेट ना ही के बराबर होगा, क्योंकि लास्ट क्लास मैंने अपडेट बताया भी था कि इस वीक तक आपका आएगा, मैंने बोला भी था ना कि इस वीक तक आपका रिजल्ट आएगा। अब इस वीक तक देखिए सात तारीख से पहले पाँच तारीख हो गया है और आपका रिजल्ट आने का मतलब है कि रिजल्ट दो ही चीज़ होता है, या तो आता है या तो फिर कैंसिल होता है। तो उसके रिगार्डिंग फाइनली मैसेज आपको दे दिया गया कि भैया आप लोग का एग्जाम जो हो गया वो कैंसिल हो गया और आगे की जो प्रक्रिया होगी वो आपको बताई जाएगी। तो आगे प्रक्रिया क्या बताई जाएगी मैं पहले ही आपको बता देता हूँ, क्योंकि शाम में आपका रिजल्ट आया, ये रिजल्ट ऐसे ही नहीं आया। इस रिजल्ट के लिए मैंने 11 बजे मेल किया था सेक्रेटरी को, और सेक्रेटरी जो होते हैं वो आईएएस के टॉप लेवल के अधिकारी होते हैं, उनको मैंने मेल किया। उस मेल को उन्होंने देखा, उसके बाद इस चीज़ों पर उन्होंने संज्ञान लिया और संज्ञान लेकर के रिजल्ट कैंसिल करवाया। यानी देखिए एक मेल का इफेक्ट क्या होता है, ठीक है। एक मेल का इफेक्ट ये होता है कि सेम डेट को मिल गया और सेम डेट को शाम में रिजल्ट आया। मेल मैं इसलिए जल्दी नहीं कर रहा था क्योंकि मेल करने का मतलब होता है कि बिल्कुल फास्ट एंड फ्यूरियस चीज़ें होती हैं और मेल है वो ऐसे ही नहीं लिखा जाता है। आप सेक्रेटरी को मेल लिखते हैं तो उसमें आपको एक रिस्पेक्ट वर्ड इस्तेमाल करना पड़ता है और एक फॉर्मल वर्ड, ऐसे नहीं कि जो मन जो उठाकर लिख दिया, क्योंकि आप सेक्रेटरी को मेल लिख रहे हैं, छोटे मोटे व्यक्ति को नहीं। तो मेल का इफेक्ट यही दिखा कि आपका ऑफिशियल एग्जाम कैंसिल कर दिया गया है और आप जो biharvidhansabha का जो पिछली वैकेंसी जो अभी हम लोग फॉर्म भरा है आप लोग उस पर फोकस कीजिए। बाकी जो भी आगे प्रक्रिया होगी, हालांकि ये आपके साथ तो गलत हुआ ही, छात्रों के हित में ये नहीं था। सरकार किसी की भी होती, अगर नौकरी मिल जाती तो जाहिर सी बात है आप कहीं ना कहीं सरकार के साथ मिलकर काम करते, लेकिन आपकी तमाम एक वर्ष डेढ़ वर्ष की जो मेहनत थी, जाहिर सी बात है पूरा तेईस चला गया और चौबीस का जो आधा मार्च निकल गया। ये सोलह सत्रह महीने आप लोग के साथ काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं नाइंसाफ़ी हुआ है, क्योंकि आज के युवा के मन में जो बेरोजगारी का जो स्तर चल रहा है उसमें कहीं ना कहीं आप लोग को जॉब बहुत मैंडेटरी था। इसमें ऐसे बहुत सारे ऐसे नीडी बच्चे थे जिन्होंने दिन रात एक करके अपना फिजिकल कंप्लीट किया था और पीटी निकाला था। उनके लिए मुझे दुख तो हो रहा है, लेकिन क्या करें, कभी-कभी कुछ चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती है। सिस्टम को अगर आपको सुधारना है तो सिस्टम का हिस्सा बनना पड़ेगा और सिस्टम का हिस्सा बनने के लिए आपको पहले थोड़ा सब्र रखना होगा, क्योंकि कहा जाता है कि अक्सर जो होता है वो गुस्से में कोई भी चीज़ जो फैसला होता है ना वो लिया जाता है तो वो कहीं ना कहीं आगे जा कर के आप ही को नुकसान पहुंचाता है। इसलिए इस मुद्दे को ज़्यादा आप मत बढ़ाइएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है कि सरकार जो होती है वो आप सरकार के विरुद्ध तो नहीं जा सकते हैं, लेकिन हाँ सरकार का जब आप हिस्सा बन जाइएगा तो कोशिश कीजिएगा सरकार को सुधारने का। अब जाहिर सी बात है जो, जो भी सरकारें हैं, चाहे वो आरजेडी है वो बीजेपी हो, सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। अब नाम आप लोग जो मैसेज मुझे लगातार मैसेज में लिख रहे हैं आरजेडी बीजेपी और जदयू, ये सब मत लिखा कीजिएगा, क्योंकि आप लोग का भी सामने एक उज्जवल भविष्य है और अभी जो मीडिया का समय चल रहा है तो बहुत सारी चीज़ों को मीडिया जो होती है ऑब्जर्व करता है। ऑनलाइन आपके कौन कौन बच्चे का क्या रिएक्शन होता है, चाहे वो हमारे चैनल पर हो या किसी चैनल पर। बहुत सारे मैं मेंटर को देखता हूँ कि वो पब्लिकली आके किसी भी सरकार के बारे में उल्टा पुल्टा बोल देते हैं, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। केवल चंद व्यू के कारण और कुछ पैसे के कारण वो अपने आने वाले फ्यूचर को बर्बाद कर रहे हैं। आप कहीं ना कहीं किसी को लीड कर रहे हैं, किसी का मार्गदर्शन कर रहे हैं, तो आप खुद ना गलत बोलिए, ना ही अपने फॉलोअर्स को गलत बोलने के लिए प्रेरित कीजिए, ठीक है। हर चीज़ का एक सही तरीका होता है, ठीक है। सामान मांगने का भी, हक मांगने का भी सही तरीका होता है। हक मांगने का मतलब ये नहीं कि हम सरकार को मार करके अपना हक मांगे, सरकार को जगा के भी हक मांगा जा सकता है। इसलिए आप लोग जो कमेंट कर रहे हैं कि इनको वोट दो, उनको वोट दो, ज़्यादा ये सब चीज़ें मत कीजिएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है हर चीज़ पर आपकी नज़र रखी जा रही है। हाँ, गलत हुआ इस बात को मैं कहूँगा और मैं बिल्कुल कहूँगा कि आपके साथ गलत हुआ। सोलह सत्रह महीने की जो आपकी मेहनत थी वो बेकार चली गई, लेकिन खैर अगर ठान लिया तो ठान लिया। कहा जाता ना कि हम भी दरिया हैं, हमें भी अपना हुनर मालूम है, जिस कदम जिस तरफ चल पाएंगे मंजिल वही निकल पाएगी। वही बात है कि अगर मेहनत किए हैं तो कहीं ना कहीं आपका सफलता जरूर मिलेगी, यहाँ मिले चाहे वहाँ मिले, मायूस मत होइए। इस साल की शुरुआत पॉजिटिव से कीजिए और बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है, लगातार मैं आपको बताते रहूँगा, बस जी जान लगाते रहिए, ठीक है। आपने देखा है ना कि एट लास्ट इस बात ख़त्म करूँगा, होना ना होना ये अलग बात था, आपने कोशिश किया ना, आपने कोशिश किया ना, बस यही सही बात था। नहीं हुआ वो सरकार की गलत, आपने कोशिश किया वो काफ़ी अच्छी बात है, मुझे अच्छा लगा। और आगे जो भी वैकेंसी आएगी मैं उसका अपडेट बताते रहूँगा। सुबह से काफ़ी ज़्यादा मैं व्यस्त था, ऑफिस में भी था उस टाइम में थोड़ा क्लास वगैरह ले रहा था, मैंने आपका मैसेज देखा कि रिप्लाई नहीं कर पाया। आज रात में दस बजे मैं जब आया तो मुझे लगा कि नहीं भाई, बच्चे जो मुझे लगातार मुझे मेरे संपर्क में रहते हैं और लगातार मुझसे पूछते रहते हैं, तो मेरा जिम्मेदारी बनता है कि उनके सामने आकर के अपनी बातों को रखूँ और, और उन्हें एक संतावना दूँ कि अभी आने वाला बहुत समय आपके पास बाकी है, अभी तो आपने उड़ान शुरू की है, अभी पूरा मंजिल आपको भी पाना है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ। सो शांत रहें, संयम रहें और लगातार मेहनत करते रहें। जय हिंद, जय Bharat, bye, take care, that's all, thank you.